Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। शाम का टाइम है, मम्मी के घर आई थी तो मम्मी सब्जी बनाने की तैयारी कर रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी लगे आज शूट कर लेती हूँ। आप लोगों को अच्छा लगता है जब मैं मम्मी को दिखाती हूँ और मम्मी की रेसिपी को दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मम्मी जो है मिर्चें फ्राई करने की तैयारी कर रही हैं, जिसके लिए खटाई, नमक और सौंफ को एक कटोरी में मिक्स कर लिया है। देन तेल गर्म हो गया था तो उसके अंदर ये थोड़ी सी हरी मिर्चें ऐड कर दी है और मिर्चों में ऑलरेडी मम्मी ने कट लगा लिया ताकि बाद में इसको फिल करने में कोई दिक्कत ना हो। कई लोग तो फिल करके फ्राई करते हैं, लेकिन मम्मी इस तरीके से फ्राई करती हैं, थोड़ा इजी रहता है और मसाला भी जो है फैलता नहीं है इधर उधर। और इसी कढ़ाई में सब्जी बनेगी, इसलिए आपको तेल थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा होगा। मिर्चें फ्राई हो गई थी तो इसके अंदर लहसुन मम्मी ने इस तरीके से छोटा छोटा कट करके डाल दिया है। और उसके बाद मम्मी ने इसके अंदर स्प्रिंग अनियन और आलू डाली थी, जो आप देख रहे हो ना कट करके रखी हुई हैं वॉश करके अच्छे से, वो क्लिप मेरे से मिस हो गई थी। होता है कई बार ना कैमरा हम सोचते ऑन है बट वो ऑफ होता है, बीच बीच में जैसे मैं रोक रोक के बनाती हूँ, इसी चक्कर में ना मिस हो गई क्लिप। कोई बात नहीं, लेकिन मुझे अच्छे टाइम पर याद आ गया था। कुछ ज़्यादा मतलब सब्जी पूरी नहीं बनी थी, ये मम्मी ने डाली ही थी इसमें इस तरीके से। और इसमें अनियन नहीं डाला है क्योंकि ऑलरेडी स्प्रिंग अनियन की सब्जी है, तो इसमें नॉर्मल वाला जो अनियन होता है वो नहीं ऐड किया है। बस इस तरीके से इसको थोड़ा सा चलाने के बाद इसमें टमाटो और थोड़ी सी हरी मिर्च मम्मी ने काट के ऐड कर दी है। और इसके बाद अभी बेसिक मसाले इसमें ऐड हो गए, जो कि हर घर में होते हैं, सबकी मसालेदानी में होते हैं मसाले, जैसे कि नमक हो गया, थोड़ी सी लाल मिर्च हो गई और थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर डालेंगी। हल्दी इसमें नहीं ऐड कर रही है मम्मी। ये देखो इस तरीके से इसमें ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। तो मम्मी की रेसिपी बहुत सिंपल सी होती है लेकिन बहुत अच्छी सी होती है। थोड़ा सा एक्स्ट्रा बहुत मतलब बहुत नन्हा सा तेल एक्स्ट्रा होता है, जिसकी वजह से सब्ज़ी अच्छी लगती है। सूखी सूखी बिल्कुल नहीं अच्छी लगती है। तो ढक दिया है मम्मी ने सब्ज़ी को और मिर्चें जो है थोड़ी सी नॉर्मल हो गई थी, ठंडी हो गई थी, तो इसको फिल कर लेंगी। ये जो मसाला तैयार किया है ना इससे। ये वाली मिर्चें जो है ना हमारे मनीष जिया जी की फेवरेट है। जब भी वो आते हैं तो बोलते हैं मिर्चें फ्राई कर लो, मिर्चें फ्राई कर लो, चाहे कोई भी सब्जी हो या दाल हो, मिर्चें उनको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो उनके आने पर एक बार तो ये फ्राई होती ही होती है मिर्चें हमारे घर पे। तो जब मम्मी मिर्चें फ्राई कर रही थी तो मैं यही बात कर रही थी, मैंने कहा जीजा जी की फेवरेट है ये हमारे, है ना। तो बस मम्मी सारी मिर्चें फ्राई करने में लगी हुई थी और दिया मैडम हमारे साथ साथ थी, हमें छोड़ती नहीं है। अगर हम बाहर बैठेंगे तो हमें फोर्स करेंगे अंदर चलो अंदर चलो, अकेले नहीं बैठती है मैडम ये कभी भी, बस हमारे पीछे पीछे लगी रहती है। और नीचे बैठी हुई है, सामने भी नहीं बैठी, सामने बेंच लगी हुई है उस पर भी नहीं बैठी, बिल्कुल हमारे साथ साथ रहना होता है इसको। तो ये सारी मिर्चें फ्राई हो चुकी है, प्लेट में मत जाइएगा, प्लेट बहुत पुरानी है, इस तरीके के काम में मम्मी यूज़ करती है, कोई सब्जी कट करना हो या कुछ। और ये ये ना पारुल दीदी ने दी थी शाइन की जब बहुत छोटा था, पूरा सेट था स्पाइडर मैन वाला इसके साथ बाउल भी था, चम्मच भी था, वो पता नहीं कहाँ गया, लेकिन ये प्लेट अभी भी है। और ये मिर्ची बाउल में मम्मी ने ट्रांसफ़र कर दी थी, ढक्कन लगा दिया है। तो आप में से किस किस को पसंद है इस तरीके से फ्राई मिर्चें बताना मुझे। मैं तो नहीं खा पाती हूँ, कभी भी मिर्चें मैं नहीं खा पाती हूँ, चाहे तीखी हो चाहे फीकी हो, मुझे मिर्चें पसंद ही नहीं है। और यहाँ पे मम्मी जो है आटा गूंद रही थी, तो मम्मी से मैं बोल रही थी कि कई लोग बोलेंगे खुद काम नहीं कराती, ये है वो है, तो मम्मी ने कहा कर लिया कर, हाथ लगा दिया कर, मैं शूट कर दूँगी, किसी को क्या पता किसने किया है। तो देखो मम्मी अपना काम ना बहुत सारा अपने आप कर लेती हैं, कभी मैं आ जाती हूँ कभी मैं नहीं आती हूँ, है ना। तो मम्मी वैसे भी नहीं कराती हैं, चाहे नेहा हो चाहे मुझसे हो, मम्मी नहीं काम कराती। मम्मी बहुत सारा काम खुद ही कर लेती है, हमसे ज़्यादा एक्टिव है मम्मी। हमको तो ऐसा लगता है कुछ भी नहीं आता, मुझे स्पेशली नेहा को तो फिर भी बहुत कुछ आता है, मैं तो बस अपना कर लेती हूँ, मुझे ऐसा लगता है। और यहाँ पे देखो सब्जी ऑलमोस्ट रेडी ही हो चुकी है, तो आप लोग भी आ जाइए, स्प्रिंग अनियन की सब्जी खा लीजिए। अच्छा ये है नेक्स्ट डे की क्लिप। हम लोग गए थे Delhi, मम्मी मैं बड़ी मम्मी और शंकी, साथ में दिया भी थी, दिया के स्कूल की छुट्टी करानी पड़ी थी। कविता दीदी के घर गए थे हम तेरहवीं में, तो जाते टाइम कोई भी शूट नहीं लिया वहाँ पे, तो कोई मतलब ही नहीं था जाके शूट करने का। तो बस मैंने रात को आके थोड़ा सा शूट किया, जब इस तरीके से लेटी हुई थी, थक गए थे बहुत ज़्यादा, बैठे बैठे भी थक गए थे। देखो हम गाड़ी में, फिर आ गई मैं किचन में, भाभी ने सारा खाना तैयार कर रखा था। अभी रात के नौ बजे के आसपास का टाइम होगा और आप आज सोचोगे खाना ही खाना मेघा दिखा रही है, तो यस आज खाना ही खाना दिखने को देखने को मिलेगा मम्मी के किचन में और अभी बड़ी मम्मी के किचन में। तो मिक्स दाल बनाई थी भाभी ने, साथ में चावल बनाए हैं, रोटी बनाने की तैयारी कर रही हैं। और एक सब्जी भाभी ने और बनाई थी आलू शिमला मिर्च की, वो भी दिखा देती हूँ। ये देखो टेस्टी यम्मी सी सब्जी बन के तैयार है। बस अब गर्मा गर्म फुलके बनाएंगी, खाना डाइनिंग टेबल पे लगेगा, फिर हम लोग खाएंगे, फिर अपने घर जाएंगे। पहले मम्मी के घर जाएंगे, वहाँ से मैं अपनी स्कूटी लूँगी, फिर मैं अपने घर जाऊँगी। और अभी जैसे गर्मियों का टाइम है तो कोई डर नहीं रहता, सब आसपास घूमते ही रहते हैं, वरना तो सर्दियों के टाइम पे सात बजे ही अंधेरा होते ही सब लोग घर में चले जाते थे। दियो क्या कर रही हो? दियो बहुत शोर मचाती है हमारी। तो यहाँ पर भाभी जो है रोटी बना रही थी, तो मैं भी खड़ी हुई थी, थक गई थी एक तो मैं सच बताऊँ कमर की बैंड बज जाती और कुछ नहीं, और वैसे भी थोड़ा सा पेट में भी प्रॉब्लम चल रही है। तो यहाँ पर जो है भाभी का खाना मतलब एक रोटी बनने वाली थी, तो मैंने कहा फटाफट से दिया को खिलाना शुरू करती हूँ, देन उसके बाद जो है साथ के साथ मैं भी खाती रहूँगी। तो एक रोटी बनते ही मैंने अपना खाना जो है सर्व करना स्टार्ट कर दिया था। तो किचन बड़ी मम्मी की ना बहुत अच्छी है, पहले ना ऊपर की तरफ भी जो है ड्रॉर वगैरह लगी पड़ी थी, अभी वो हटवा दी, दीमक की वजह से शायद हटवा दी थी, दरवाजे वगैरह ख़राब हो गए थे।
लेकिन फिर भी काफ़ी बड़ी सी है और अच्छी लगती है। किचन ना काफ़ी अच्छे तरीके से रखी हुई है। मैं अपना सूट इस तरीके से लहरा रही थी। ये वाला सूट मुझे बहुत पसंद है। इतने दिन मैंने इस वजह से नहीं पहना था क्योंकि सब मना करते जॉन्डिस में पीली चीज़ भी मत पहनो, पीली चीज़ भी मत खाओ। तो आज मैंने पहन लिया ये वाला सूट। प्रेस यही वाला था। सारे कपड़े ऐसे ही रखे हुए हैं बिना प्रेस के। प्रेस इसलिए नहीं करवा रही, जिनके यहाँ पे प्रेस करवाती हूँ मैं, उनके घर पे बेबी गर्ल हुई है इस वजह से।
सो फ्रेंड देखिए, घर बैठे आ चुका है प्रसाद। मम्मी लेकर आई हैं अभी। आलू की सब्ज़ी है, सीताफल की सब्ज़ी है, हलवा है और पूड़ियाँ है। खाटू श्याम जी का मंदिर बना है यहाँ पर तो वहाँ पर कुछ था आज तो ये भंडारा मिल रहा था। तो शैंकी वहाँ पे मतलब कमेटी में शामिल है ना तो इस वजह से प्रसाद आया है। दियो खाएगी ना मम्मा के साथ? थोड़ा सा। तो चलो हम खा लेते हैं और आप लोग भी खा लीजिए।
आज का जो व्लॉग है, ना चाहते हुए भी एकदम फ़ूड व्लॉग टाइप हो गया। मम्मी के घर पे खाना, बड़ी मम्मी के घर पे खाना, फिर जो मंदिर से शैंकी और मम्मी लेकर आए थे गाड़ी में खाना, वो वाला। और मैं कह रही थी ना, वो खाटू श्याम का जो है प्रसाद है, खाटू श्याम के मंदिर से तो उस मंदिर में ना सारी मूर्तियाँ हैं, एक तरीके से सभी भगवान जी हैं तो वहाँ पे सुंदरकांड का पाठ था। हनुमान जयंती थी ना कल, इस वजह से वो उसका प्रसाद था। मेरे को लगा कि खाटू श्याम के मंदिर में कुछ है, लेकिन नहीं, सुंदरकांड का प्रसाद था और कई सारी जगह पे कल प्रसाद और बहुत सारी चीज़ें हो रही थी, जैसे शाम के टाइम पे हम निकले थे तो देखा मैंने और बहुत अच्छा लग रहा था इस तरीके से माहौल हो रखा था, थोड़ा धार्मिक टाइप और मेरे यहाँ पे दाना आप लोगों को दिख रहा होगा। मैंने इस पे ना भी काजल लगाने की कोशिश की थी, इसको ब्लैक करने की कोशिश की थी, बट काजल फैले ही जा रहा था। तो बस दाना ये फूटने ही वाला है। कल थोड़ा नॉर्मल सा था, आज जैसे सो के उठी हूँ ना तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा बड़ा सा दिख रहा है। क्या कर सकते हैं? फोड़ने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन फोड़ना नहीं चाहिए, निशान रह जाता है। और बिल्कुल होठों के पास है, बिल्कुल देखो। टोक दिया मुझे कई लोगों ने मतलब कल तक तो मैं जैसे Delhi भी होके आई हूँ, इतना ज़्यादा कुछ नहीं था, आज कुछ ज़्यादा ही उभर के आ रहा है, <laughs> होता है होता है। और मेरा प्लान हो रखा है प्राची के घर जाने का, क्योंकि मुझे जाना है उसके यहाँ। उसके जो जेठ हैं उसकी, उनकी डेथ हो गई थी, छोटे ही थे वो, और अभी साल भर भी नहीं हुआ उनके बेबी को, बेबी हुआ है, कितने ग्यारह बारह साल बाद बेटा हुआ था उनके, मतलब पहला बेबी हुआ था ग्यारह बारह साल बाद, और ज़्यादा टाइम उसके संग स्पेंड नहीं कर पाए, सोते के सोते रह गए, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो वहाँ पे भी मुझे जाना है थोड़ा, मैं जाती हूँ, वो लोग मुझे हर काम में बुलाते हैं तो जाना चाहिए। अभी टाइम हो चुका है काफ़ी, इस बात को नवरात्रि भी निकल गए, नवरात्रों की वजह से कहीं आ जा नहीं पाई, फिर उसके बाद दिया का स्कूल, बहुत सारी चीज़ें थी, तो अभी सोच रही हूँ हो के आ जाऊँ, क्योंकि प्राची की मम्मी कह रही थी जाने को तो साथ में ही चली जाऊँगी, साथ हो जाता है तो जाना भी हो जाता है, अदरवाइज़ इतनी दूर मेरा जाना नहीं हो पाता है। और शैंकी के संग मैं इसलिए नहीं जाती हूँ क्योंकि मुझे खुद ढंग से रास्ता नहीं पता है,
इस वजह से। पहले भी मैं गई थी, प्राची की मम्मी के साथ गई थी, प्रीति के साथ गई थी। अभी प्रीति भी आने वाली है नौ तारीख को, उससे पहले मैं सोच रही हूँ होके आ जाऊँ, क्योंकि फिर उसके भी तो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, फिर आने जाने में दिक्कत होती है। और हमारी दिया को रेन कोट मिला है तो वो इंतज़ार कर रही है, बारिश का इतनी शिद्दत से इंतज़ार हो रहा है, ये देखो। नेहा के घर भी गए थे हम लोग तो नेहा ने इसको रेन कोट दिए हैं। छोटे हो गए थे विधि सक्षम के तो इसके पास आ गए हैं ये एक और रेन कोट है और ये छाता भी। <laughs> तो दिया का बड़ी शिद्दत के साथ बारिश का इंतज़ार हो रहा है ताकि ये रेन कोट पहन सके। यार मौसी भी ऐसी ऐसी चीज़ें दे देती हैं इसको। ये पूरा दिन मुझे परेशान करती है फिर।
मैं रोज पहनूँगा ताकि रोज बारिश आए।
मैं रोज पहनूँगी, देख लो इसके। रोज बारिश आए। ऐसा बच्चा आपने देखा है, ये देखो जरा। ये देखो जरा। भटकता फिर रहा हमारा बच्चा, हमारा लाल ऐसी मन लगाए रखती है। कल पूरी गाड़ी में एंटरटेनमेंट करती हुई आई है बड़ी नानी का। हमको तो पता है इसकी आदत। कल बड़ी नानी ने भी देख लिया होगा इसको। कितना बोलती है दीवू। दीवू की ख्वाहिशें इतनी ज़्यादा है ना बस। और लेकिन वो चीज़ें मैं इसकी फुलफिल नहीं कर सकती, है ना? दीवू की ख्वाहिशें इतनी बड़ी बड़ी ख्वाहिशें हैं इस लड़की की।
ठीक है बंद कर।
हम दीदी से भी मिल के आए निधि दीदी से, और नेहा के घर भी गए थे हम लोग। शूट नहीं करा क्योंकि बहुत कम टाइम के लिए मतलब भागते दौड़ते गए समझ लो। ना एक जगह तो दीदी के यहाँ तो चाय पी ली, नेहा के यहाँ तो बस पानी पी के आ गए थे। मतलब मैंने नहीं पी चाय, आ गए थे। दीव को खाना खिला दिया था मैंने इसकी मौसी के घर पे। जाएँगे फिर कभी जाएँगे, जल्दी ही बनाऊँगी प्लान। और देखो Delhi भी गए, Kalyani से भी नहीं मिल पाई, इतने करीब जाके बिल्कुल एम्स के आगे से निकले थे। वैसे तो मुझे पता है वो एम्स में नहीं है, वो कहीं और पे रह रही है, अभी तो ऑपरेशन के लिए एडमिट भी नहीं हुई है। तो एम्स के आगे मुझे शंकी दिखाता हुआ ले जा रहा था, ये है Delhi एम्स। मैंने देखा हुआ है वैसे, लेकिन फिर भी मुझे दिखा रहा था क्योंकि मेरा अकेले आने का प्लान है। जब भी मैं अब Kalyani से मिलने जाऊँगी, मेरा अकेले जाने का प्लान है। तो एक्साइटेड हूँ थोड़ा सा, मैं अकेले जाने के लिए भी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, मुझे जाना है एक बार अकेले ना। और दियो यहाँ पे पढ़ाई भी कर रही है अपने साथ साथ ना, इसने जो नंबर नेम्स है वो भी करने को लगा रखे हैं अपने। और बारिश का तो इंतज़ार इसको शिद्दत से है। सब्जी वाले भैया भी आ गए हैं तो रूटीन के काम स्टार्ट करते हैं। खाना पीना तो हमारा हो चुका है, आज मेरी अभी तक नहाई नहाई भी नहीं हुई है, तो बस नहाती हूँ। मम्मी बहुत जल्दी प्रसाद लेकर आ गई। जल्दी क्या लेकर आ गई, कल आए थे ना थोड़ा सा सफ़र की वजह से सोने में लगी पड़ी थी, नींद बहुत तेज़ आ रही थी, पेट एकदम ख़राब हो गया था। आते ही काफ़ी सुबह भी उठी मैं, चार बजे के आसपास बाथरूम गई और फिर उसके बाद जो है थोड़ा लेट ही सोई तो उठना भी लेट हुआ। और दिया भी मज़े से सो रही थी, इसकी भी छुट्टी थी। और आज तो छुट्टी चलो हो गई। कल इसकी गुड फ्राइडे की छुट्टी है, परसों सेकंड सैटरडे, फिर संडे, मतलब इतनी सारी छुट्टियाँ जब से स्कूल खुले हैं, गैप कर करके गैप कर करके आई जा रही है, आई जा रही है। कभी महावीर जयंती, कभी संडे, मतलब एक तारीख को स्कूल गई फिर संडे पड़ गया, ऐसे हुआ इसके संग। इस वजह से इसकी काफ़ी छुट्टी हो गई। और अभी ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है स्कूल जाने को लेकर, तो स्कूल बंद होए जा रहा है बीच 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 में, कभी हमें जाना पड़ रहा है कहीं। मैंने जिस दिन गई थी उस दिन छुट्टी कराई, फिर उसके नेक्स्ट डे उठ नहीं पाए तो छुट्टी हो गई। बाकी हमारा मिल्क शेक अभी हमने एंजॉय किया है। चलो यार बातें करती रहूँगी मैं और ऐसे ही व्लॉग जो है निकलता जाएगा। तो वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। होप सो आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल बटन प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। Bye bye.